नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दिवाली का समय समाप्त हो चुका है और हल्की सी ठंड भी स्टार्ट हो चुकी है और नवंबर माह चल रहा है, यानी कि रंजके की जुताई और इसकी उगाई का समय ठीक यही समय है जिस पे हम जो रंजका रहता है उसके बीज की बुआई कर ज़मीन को तैयार करते हैं और इसको उगाते हैं। कई बार कमेंट में हमें पूछा जाता है कि बारिश के मौसम में अगर रंजके की बुआई कर दें तो चलेगा या फिर कोई और सीज़न में कर दें तो चलेगा, तो बिल्कुल भी नहीं। ये जो कार्तिक माह का समय रहता है या तो फिर दिवाली से पाँच से सात दिन पहले अगर ठंड है तो, नहीं तो दिवाली के बाद का जो समय है और इसी टाइम पे कार्तिक माह लगभग पूरा होने तक आप ज़मीन की अच्छे से जुताई कर और इसमें रंजके की जो फसल है वो आप लगा सकते हैं। तो आइए आज हम बात करते हैं इसकी जो बेसिक प्रिपरेशन है इसके बारे में। तो हमें कौन सी दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे कि ये जो हमारी फसल है वो पूरे साल चले और ख़राब ना हो। और इसके बाद जो दूसरी बात है वो है कि रंजके के बीज का चयन, उसकी जो छिड़काव, जो बीज का छिड़काव रहता है उसकी, तो उसके बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो यही है कि इसके जो ज़मीन है, क्योंकि अगर आपका रंजका अच्छा रहेगा तो आप कम से कम एक से दो सालों तक इसी ज़मीन में आप वही फसल ले सकते हैं। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले हमें इसमें हल्की जुताई करवानी है जिससे कि जो ज़मीन है इसकी ऊपरी सतह एकदम अच्छे से उलट पुलट हो जाए, ज़मीन ऊपरी सतह पर रहे, उस पर अच्छे से वातावरण में से वो जो ज़रूरी तत्व रहते हैं वो भी एब्जॉर्व कर सके। तो हल्की जुताई करने के बाद हमें कम से कम पंद्रह से महीने दिन तक इस ज़मीन को ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद अगर आप रोटावेटर से इस हल की जुताई के ऊपर जुताई करेंगे तब भी ठीक है, लेकिन हमने इस पर दांती से जुताई की है। और दांती से जुताई करने के बाद आप देख सकते हैं हमने जो हमारी गायों का जो देसी खाद है, गोबर है, उसको सड़ा हुआ ये गोबर है। आप देख सकते हैं जितने भी काले धब्बे हैं ये जो आप देख सकते हैं वो सारी की सारी गोबर की सड़ी हुई खाद है। लगभग एक साल से हम इसे अच्छे से जमा करते हैं और इसके बाद कुछ इस तरीके से पूरी की पूरी ज़मीन पर हमें इसको स्प्रेड कर देना है। तो अच्छे से ज़मीन पर खाद लगाने के बाद जो ये देसी गायों के गोबर की जो कंपोस्ट खाद है उसको पूरी ज़मीन पर आप देख सकते हैं, पूरी की पूरी ज़मीन ऊपर से ये जो काले धब्बे दिख रहे हैं वो सारा का सारा गोबर की खाद है। तो अब जबकि हमने इस पे गोबर की खाद अच्छे से स्प्रेड कर दी है तो अब हम इस मिक्सचर को रोटावेटर की मदद से मिक्स करेंगे। और एक बार अगर रोटावेटर से ये पूरा का पूरा जो मिक्सचर है वो अच्छे से सेट हो जाएगा, इसके ऊपर रिजके के बीजों का छिड़काव होगा। और इसके बाद अगर आप रोटावेटर से वो बीजों को हल्की सी ऊपर से जो उसको मिक्स करते हैं तब भी ठीक है, नहीं तो कोई भी बड़ी सी जड़ लेकर आप उसको अच्छे। तो ये थी कुछ बे, बेसिक्स जो हमने आपको बातें बताई जो कि मूलभूत है।
और अगर आप केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करते हैं तो इसमें डीएपी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपने अच्छे से सही से ये जो खाद है गोबर की वो डाली है तो कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अगर कोई प्रश्न है तो हमें कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।